कोरोना वायरस से भी खतरनाक वायरस पूरी दुनिया में फैलता जा रहा है। ग्लोबल वार्मिंग से ग्लेशियर्स पिघलते जा रहे हैं और बांग्लादेश में भी तानाशाही शासन लागू हो चुका है। अगर ऐसी प्रॉब्लम दुनिया में चलती रही तो बहुत जल्दी दुनिया खत्म हो जाएगी। सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप लोगों का political science की पहली बुक के चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नाम है Security In The Contemporary World, समकालीन विश्व में सुरक्षा। अब सवाल आता है कि आखिर सुरक्षा क्या है, what is Security? देखो यार, Security को अगर मैं एक लाइन में बोलूं तो फ्रीडम फ्रॉम थ्रेट्स, खतरों से आजादी, इसका मतलब होता है Security. अब यार खतरों से आजादी तो दुनिया में तो बहुत सारे खतरे हैं, जैसे आम जनता की Security का सवाल है, दो देश आपस में लड़ के मर जाएं इसका सवाल है, global warming, poverty, unemployment, terrorism, इन सबको ठीक करने का सवाल है। तो आखिर कौन से खतरे ऐसे हैं जो political science में हम पढ़ने वाले हैं, कौन से खतरे ऐसे हैं जिसको देश मिलकर सॉल्व करने वाले हैं? दरअसल वो खतरे जो आपके केंद्रीय मूल्य, कोर वैल्यूज को नुकसान पहुंचा दे, वो खतरे सबसे बड़े खतरे होते हैं। आखिर क्या होता है ये केंद्रीय मूल्य, क्या होता है ये कोर वैल्यूज? कोर वैल्यूज में तीन चीजें आती हैं। जब कोई देश किसी देश की सोवरेनिटी, संप्रभुता, फ्रीडम, इंडिपेंडेंस, आजादी और उसकी क्षेत्रीय अखंडता, रीजनल इंटीग्रिटी को तोड़ दे, खराब कर दे, तो वो खतरों की सबसे बड़ी श्रेणी में आता है। अब आपकी political science में खतरों को दो हिस्सों में बांट रखा है, पहला ट्रेडिशनल नोशन और दूसरा नॉन ट्रेडिशनल नोशन। हिंदी में परंपरागत तरीके और गैर परंपरागत तरीके। अब ट्रेडिशनल नोशन के भी दो पार्ट हैं, पहला एक्सटर्नल थ्रेट्स और दूसरा इंटरनल थ्रेट्स, बाहरी खतरे और आंतरिक खतरे। अब जैसे कि नाम में छुपा हुआ है, परंपरागत के बाहरी खतरे, ट्रेडिशनल थ्रेट्स, एक्सटर्नल फैक्टर्स। अब देखो यार, ट्रेडिशनल थ्रेट्स, परंपरागत खतरे कौन से होंगे? वो खतरे जब कोई देश किसी देश पे अटैक कर दे। अब जब कोई देश किसी देश पे अटैक करता है तो वो उसके केंद्रीय मूल्य खत्म कर लेता है। और ये ट्रेडिशनल ऐसे है क्योंकि सदियों से यही चलता आ रहा है, एक देश दूसरे देश पे अटैक करता आ रहा है, इसलिए ये परंपरागत खतरों में आता है। अब आपको मैंने बताया था जब कोई देश किसी देश पर अटैक करता है तो वो जनता को नहीं मारता, वो उसके केंद्रीय मूल्य छीन लेता है। अब यार इन कोर वैल्यू को बचाने के कौन से तरीके हैं? अब हम बात करने वाले हैं परंपरागत खतरों से कैसे बचें। सबसे पहला तरीका यह है कि जितना भी दुश्मन देश है जो पता है पावरफुल है, आप उसके पावर जितनी अपनी पावर कर लो, इसे बोलते हैं बैलेंस ऑफ पावर, शक्ति संतुलन। अगर आपने अपने दुश्मन देश जितनी अपनी पावर कर ली है तो क्या होगा, इससे जो एक अवरोध आ जाएगा, इससे जो है युद्ध नहीं होंगे, दोनों देश बराबर हो जाएंगे। तो पहला तरीका यह है कि अपनी पावर को बराबर कर लो अपने दुश्मन देश की पावर से। दूसरा तरीका है अलायंस बिल्डिंग, सैन्य गठबंधन। आप सभी लोगों को पता है 1945 के बाद दुनिया में कोल्ड वॉर स्टार्ट हो गया। यहां अमेरिका ने नाटो बनाया और यहां सोवियत संघ ने वार्सा पैक्ट बनाया। ये दोनों ही सैन्य गठबंधन थे, मिलिट्री ग्रुप्स थे। ये दोनों ने जो है एक दूसरे से आगे निकलने के लिए अपनी सैन्य शक्ति को बढ़ाते चले गए।
और इसकी वजह से दुनिया में युद्ध नहीं हुआ, सिर्फ कोल्ड वॉर हुआ। तो अगर आपको युद्ध रोकना है तो आप भी सैन्य गठबंधन का हिस्सा बन जाएं। इससे क्या होगा? इससे होगा कि अगर आप पे अटैक हुआ है तो उस ग्रुप के सभी मेंबर्स आपके साथ रहेंगे और उस अटैक का बदला लेंगे। तो सैन्य गठबंधन बनाना एक दूसरा सबसे कारगर तरीका है युद्ध को रोकने का। आपने ये डायलॉग तो सुना होगा, ना रहेगी बांस ना बजेगी बांसुरी, और यही आपका तीसरा तरीका है। अगर आपको युद्ध रोकना है तो आपको आर्म्स कंट्रोल करने पड़ेंगे, आपको डिसआर्ममेंट करना पड़ेगा, आपको निशस्त्रीकरण मतलब बिना हथियारों के दुनिया को आगे बढ़ाना पड़ेगा। देखो यार, अगर युद्ध होंगे तो हथियारों का इस्तेमाल होगा, हथियार होंगे तो युद्ध होगा। तो अगर आप हथियार ही ना रखो तो युद्ध भी नहीं होगा। आपको दुनिया को मिलके ये विश्वास करना पड़ेगा, दुनिया को मिलकर ये कॉन्फिडेंस बिल्ड करना पड़ेगा कि मैं एटॉमिक बम या मैं हथियारों का इस्तेमाल नहीं करूंगा, आप भी मत करें। तो हथियारों को इस्तेमाल ना करना या उस पर कंट्रोल करना एक और सबसे अच्छा तरीका हो सकता है युद्ध को रोकने का। क्या दुनिया ने यह किया भी है? जी हाँ, दुनिया ने यह किया भी है। दुनिया ने हथियारों को रोकने के लिए बहुत सारी ट्रीटी की है। आइए एक एक करके उन सभी ट्रीटी को पढ़ते हैं। सबसे पहला है परमाणु अप्रसार संधि, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, जिसे हम एनपीटी भी कहते हैं। इस संधि पर दुनिया ने 1968 में सिग्नेचर किए। इसके तहत यह था कि अब हम लोग एटॉमिक बम नहीं बनाएंगे। ये ट्रीटी 5 मार्च 1970 को लागू की गई। ये ट्रीटी उस समय 25 वर्ष के लिए ही वैलिड थी, लेकिन 1996 में इसको हमेशा के लिए वैलिड कर दिया गया। और 1996 में ही comprehensive test ban treaty CTBT भी लागू किया गया। इसका अर्थ होता है कि कोई भी देश परमाणु हथियार का टेस्ट नहीं कर सकता। इसके बाद आता है बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन, जिसे हम BWC भी कहते हैं। इस संधि पर 1972 में देशों ने साइन किए और 1975 से दुनिया में लागू हो गया और 2006 के एंड तक इसमें 155 देश शामिल थे। फिर आता है केमिकल्स वेपन कन्वेंशन, जैसे कि नाम में छुपा हुआ है, केमिकल्स वेपन्स को बैन कर दिया गया। इसे 1990 में अमेरिका और सोवियत संघ ने मिलकर किया था और आज के टाइम पे 181 कंट्रीज में शामिल हैं। फिर आता है सॉल्ट 1 एंड सॉल्ट 2। सॉल्ट 1 1972 में बनाया गया और सॉल्ट 2 1979 में दुनिया में आया। सॉल्ट 1 के तहत ABM anti ballistic missile treaty बनाई गई। इसके तहत यह था कि हम आर्म्स में कंट्रोल करेंगे, मतलब कोई भी जो है नया वेपन नहीं बना सकता।
The ABM Treaty was a treaty established between the United States and the Soviet Union signed in 1972. The treaty was brought up at the Glassboro Summit Conference. There, Robert McNamara, the U.S. Secretary of Defense, first proposed the ABM Treaty and discussed it with Alexei Kosygin, the chairman of Council of Ministers of the Soviet Union. The treaty was made to limit strategic defense systems for either side. Both countries were limited to 100 anti-ballistic missiles.
देखो यार, एट द एंड अगर आपको युद्धों को रोकना है तो आपको विश्वास की बहाली करनी पड़ेगी, मतलब आपको कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करनी पड़ेगी कि मैं हथियारों का इस्तेमाल नहीं करूंगा, उसी तरीके से कोई और भी नहीं करेगा। ये एक बहुत अच्छा तरीका होता है परंपरागत खतरों से बचने का। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे, जिसका नाम है इंटरनल थ्रेट्स, आंतरिक खतरे। आखिर क्या होते हैं ये आंतरिक खतरे, क्या होते हैं इंटरनल थ्रेट्स? नाम में छुपा हुआ है इंटरनल इन द सेंस देश के अंदर, वो खतरे जो देश के अंदर होते हैं।
अब देश के अंदर कौन से खतरे होते हैं? तो देश के अंदर सबसे ज़्यादा खतरा होता है सांप्रदायिक दंगों का, सो कॉल्ड सिविल वॉर का। इसको रोकने का कैसा तरीका है? एक ही तरीका है क्या, अगर वो कंट्री लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखे, लोगों को जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच दे, अगर लोगों को डेमोक्रेसी दे, लोगों को ह्यूमन राइट्स दे, तो उस देश में कभी भी इंटरनल थ्रेट्स नहीं आते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं नए टॉपिक की, जिसका नाम है नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स, गैर परंपरागत खतरे। देखो यार, पिछले 75 सालों में जितने लोग वॉर से नहीं मारे गए हैं, उससे कई ज़्यादा लोग जो हैं ह्यूमन राइट्स ना होने की वजह से मरे हैं। आज के टाइम पे देश को बचाना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, वो ऑलरेडी बचे हुए हैं। आज के टाइम पे बचाना है ह्यूमंस को। ह्यूमन Security आज के टाइम पे सबसे बड़ा सवाल है। आखिर ह्यूमन को Security किससे चाहिए? तो ऐसा नहीं है कि ह्यूमन को Security किसी और कंट्री से चाहिए, ना ना ना, ह्यूमन को Security कई बार उसकी खुद की गवर्नमेंट से चाहिए होता है। ह्यूमन को Security कई बार ह्यूमन राइट से चाहिए होता है। ह्यूमन को Security जीने, खाने, बोलने, कुछ भी करने से चाहिए होता है। तो अब हम पढ़ने वाले हैं कि दुनिया में कौन-कौन से नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स आ चुके हैं, कौन-कौन से नए खतरे आ चुके हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार 2050 तक दुनिया में 1000 करोड़ से भी ज्यादा लोग हो जाएंगे, जिसमें से 1.2 बिलियन लोग गरीबी से जी रहे हैं। गरीबी में जीने की वजह से उनके पास बेसिक नेसेसिटीज भी नहीं है। तो ये मैं यहाँ क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि यही आपके नए खतरे हैं। गरीबी दुनिया में एक सबसे बड़ा खतरा है, क्योंकि गरीबी कोई एक खतरा नहीं है, गरीबी के साथ साथ बहुत सारे खतरे आ जाते हैं, चाहे वो मानव अधिकारों की कमी हो, चाहे वो अपनी लाइफ को ना जी पाना हो, बीमारियां हो, 100 कमियां सिर्फ और सिर्फ एक कमी से आती है, उसका नाम है गरीबी। तो गरीबी जो है आज के टाइम पे नया खतरा बना हुआ है। आखिर कौन से देश गरीब होते हैं? तो वो देश जो अफ्रीका में है, वो देश जो एशिया में है, वो ज़्यादातर in compare to Europe, America, Russia ज़्यादा गरीब है। अब गरीबी के साथ साथ एक और नया खतरा है जिसे हम बोलते हैं माइग्रेशन, प्रवासन, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। अब आप सोचेंगे ये नया खतरा कैसे है? देखिए यार, अगर कोई इंसान एक देश को छोड़कर दूसरे देश एज अ रेफ्यूजी जा रहा है तो उसके साथ गरीबी जा रही है। एज अ रेफ्यूजी जा रहा है तो उसके पास प्रॉपर लाइफ जीने के लिए Security, लाइफ जीने के लिए राइट्स नहीं है, क्योंकि और किसी और कंट्री में जा रहा है। एक रिपोर्ट के अनुसार 1994 से लेके अभी तक 4 करोड़ 50 लाख लोग दुनिया में रेफ्यूजीज की जिंदगी जी रहे हैं। तो सोचिए 4 करोड़ 50 लाख लोग ऑटोमेटिकली खतरों की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि ना उनको वो देश एक्सेप्ट कर रहा है, ना उनको ये देश एक्सेप्ट कर रहा है। इसके बाद हम बात करने वाले हैं एक ऐसे खतरे की जिससे आप सभी लोग जानते हो। उस खतरे का नाम है आतंकवाद, टेररिज्म। टेररिज्म खतरे का एक सबसे बड़ा चेहरा बना हुआ है। आखिर क्या होता है ये टेररिज्म? टेररिज्म मैं मानता हूं कि कोई अपने स्वार्थ के लिए राजनीतिक, आर्थिक या सामाजिक रूप से किसी चीज को चेंज करने के लिए हिंसा का सहारा लेता है।
आप लोगों को 9/11 से लेके 26/11 ये दोनों ही घटनाएं पता होंगी। इन दोनों घटनाओं में आतंकवादी का एक मोटिव होता है जो उसको पूरा करता है। आतंकवाद पूरी दुनिया में सबसे खतरनाक बना हुआ है, इससे निपटना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। दुनिया में अलकायदा, जमात इस्लाम, जिहाद के नाम पे लोगों को मार रहे हैं। आतंकवाद और आतंकवादी एक सबसे बड़ा खतरा है। नेक्स्ट खतरा है ह्यूमन राइट्स की Security. यूनाइटेड नेशन ने अपने चार्टर में 10 दिसंबर 1948 को ह्यूमन राइट्स डे मनाया। इसके तहत यह कहा गया कि हम पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स को फैलाएंगे। आखिर क्या होता है मानव अधिकार? मानव अधिकारों में आते हैं आपके पॉलिटिकल राइट्स, आपके सिविल राइट्स, आपके सोशल एंड इकोनॉमिक राइट्स। देखिए यार, पॉलिटिकल राइट का मतलब क्या है कि आप भी गवर्नमेंट चुन सकें या आप भी गवर्नमेंट बना सकें। सोशल लाइफ का क्या है कि आप कहीं भी जी सके, कहीं भी रह सकें। इकोनॉमिक राइट का मतलब क्या है कि आप कुछ भी काम कर सकें। तो ये सारे राइट्स मिलके मानव अधिकार बनाते हैं, चाहे वो जीने का अधिकार हो, शिक्षा का अधिकार हो, बोलने का अधिकार हो। अगर आपको ह्यूमन राइट्स नहीं है तो आप ऑटोमेटिकली खतरों में हो। मैं हमेशा एक बात मानता हूं कि अगर आपको खतरों से बचना है तो आपको अपने आप को अधिकार देना पड़ेगा। कौन सा अधिकार? मानव अधिकार। तो मानव अधिकार ना होना बहुत बड़ा खतरा होता है। अगर मानव अधिकार है तो वो देश खतरे में नहीं है। अब मैं एक ऐसे खतरे के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप सभी लोग जानते हो, उसका नाम है कोरोना वायरस, एपिडेमिक, महामारियां। महामारियां एक ऐसा खतरा बना हुआ है जिससे पूरी दुनिया एक बारी में खत्म हो सकती है। एक रिपोर्ट के अनुसार 15 मिलियन लोग मारे गए थे कोरोना वायरस में और आज तक 42 मिलियन लोग मारे जा चुके हैं एच आई वी एड्स से। आप इस फिगर को देखिए, 15 मिलियन, 42 मिलियन, इतने बड़े लेवल पे लोग बीमारियों से मर जाते हैं। अबोला हो गया, सार्स हो गया, कोविड हो गया, इतनी सारी बीमारी जिससे एक साथ पूरा मानव जाति खत्म हो सकती है। तो महामारियां आज के टाइम पे नया खतरा बना हुआ है। अब एक और खतरा है जिसका नाम है climate change, global warming. Global warming की वजह से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से फॉरेस्ट खत्म हो रहे हैं, जो हमारी एनिमल स्पीसीज हैं वो खत्म हो रही हैं। इसके साथ साथ दुनिया जो है एंड की तरफ बढ़ रहा है। देखो, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से अभी आपको फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि अभी आपके लिए है भी नहीं, अभी तो वो चीज़ चलती जा रही है। ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा इफेक्ट पड़ने वाला है फ्यूचर जनरेशन पे, इसीलिए भविष्य में बहुत ज़्यादा खतरा होने वाला है इसको लेके। अब इन सभी समस्याओं से बचने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है समतामूलक समाज, कोऑपरेटिव सोसाइटी। अगर पूरी दुनिया मिल जाए तो पूरी दुनिया इन सभी समस्याओं को एक बारी में ख़त्म कर सकती है। अब चाहे वो आतंकवाद हो, बीमारियां हो, गरीबी हो, माइग्रेशन हो, कुछ भी हो, अगर हम मिल जाए तो कोई भी खतरा इतना बड़ा खतरा नहीं है कि हम सॉल्व ना कर सकें। मिल के खतरों को रोका जा सकता है, मिल के विश्व में सुरक्षा कायम की जा सकती है। अब आप लोग मुझे बताइए कि क्या कोई ऐसा संगठन बनाना चाहिए जो पूरी दुनिया में सुरक्षा कायम कर सके? कमेंट करके बताइएगा। और इसी के साथ गाइस चैप्टर होता है खत्म। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।